नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों MMRCA 2.0 डील और साथ में हमारे जो खुद के फाइटर जेट है तो इनको लेकर के एक बड़ी अपडेट सामने निकल करके आई है। और इस तरह की अपडेट्स का ना तो ये एक इंडिकेशन है कि MMRCA deal की जगह जो हमारे खुद के फाइटर जेट है तो उनको भी भारतीय वायुसेना की जो आवश्यकता है उसे पूरा करने के लिए लिया जा सकता है। तो आप सबको देखने को मिलेगा कि जो MMRCA 2.0 डील है तो इसको हमारे जो खुद के स्वदेशी फाइटर जेट है उनसे बेहद जल्द ही एक काफ़ी ज़्यादा जो टफ कंपटीशन है वो मिलने वाला है। क्योंकि अगर आप MMRCA deal को देखते हैं तो जो पहले 36 राफेल खरीदे गए थे तो उनको तो हमने अच्छी तरीके से खरीद लिया था, लेकिन इसके बाद हमारा यहाँ पर फैसला था कि 114 और जो फाइटर जेट है उनको यहाँ पर परचेस किया जाएगा। तो मोस्टली यहाँ पर चांसेस है कि अगर MMRCA deal को किया जाता है तो यहाँ पर जो फ्रांस के राफेल फाइटर जेट है इन्हीं को परचेस किया जाएगा, क्योंकि हम पहले से ही जो 36 राफेल फाइटर जेट है उसको यहाँ पर खरीद चुके हैं। लेकिन अगर आप रिसेंट डेवलपमेंट्स को देखेंगे तो आप सबको देखने को मिलेगा कि जो MMRCA deal है इसमें काफ़ी ज़्यादा डिले हो चुका है। और जैसे ही हर साल का डिफेंस बजट आता है तो उसके बाद में एक उम्मीद जगती है कि जो MMRCA deal है तो उसको इस साल के एंड तक फाइनल किया जा सकता है। तो जैसे ही इस साल का डिफेंस बजट भी सामने आया था तो उसके बाद भारतीय वायुसेना ने खुद कहा था कि अक्टूबर से लेकर के नवंबर के मंथ में जो MMRCA deal है इसको अनाउंस किया जा सकता है। लेकिन लगातार इसकी जो टाइमलाइन है वो खींचती जा रही है और साथ में इसी सब के बीच में जो भारतीय फाइटर जेट है तो उनकी जो टाइमलाइन है वो काफ़ी ज़्यादा पास आती जा रही है। तो इससे आप सबको देखने को मिलेगा कि आमतौर पर जैसे ही इस तरह के टेंडर में इतना ज़्यादा डिले देखने को मिलता है तो ये अपने कोलैप्स के कगार पर आ जाते हैं और बाद में इन टेंडर को स्क्रैप करके या तो दूसरे ऑप्शंस है उनको देखा जाता है या फिर दोबारा से इनको रिवाइव करने की आवश्यकता पड़ती है। तो न्यूज़ के हिसाब से यहाँ पर रिपोर्ट किया गया है कि जब हमारे तेजस एम के टू और साथ में एम का जैसे फाइटर जेट इतने ज़्यादा कैपेबल होंगे तो क्या MMRCA deal की जगह इन्हीं फाइटर जेट को परचेस किया जा सकता है। तो देखिए दोस्तों, अगर यहाँ पर भारतीय वायुसेना भी सहमत हो जाती है इन फाइटर जेट को और ज़्यादा बड़े नंबर के अंदर परचेज करने के लिए, तो ऐसे में जो HAL है तो वो भी अपने प्रोडक्शन रेट को हर साल 30 से लेकर के 32 एयरक्राफ्ट पर ईयर तक का कर सकती है। और अब आप में से बहुत से लोगों के मन में डाउट आएगा कि कभी भी HAL ऐसा करने में सक्षम नहीं थी और ना ही भविष्य में होगी। तो अगर आप अब भी HAL की प्रोडक्शन कैपेसिटी की बात करते हैं तो LC डिवीजन से HAL लगभग 8 एयरक्राफ्ट को रोल आउट कर सकती है। न्यू डिवीजन से लगभग 8 और जो फाइटर जेट है उनको रोल आउट किया जा सकता है। किरण हैंगर से 4 और साथ में हमारे पास नासिक असेंबली लाइन जो कि हमारे पास पहले से ऑपरेशनल है तो वहाँ से 12 और जो फाइटर जेट है इनको हर साल रोल आउट किया जा सकता है। तो इनका जो प्रोडक्शन रेट है वो हर साल का 32 एयरक्राफ्ट पर ईयर के आसपास का बैठता है। लेकिन इसी के साथ में भारतीय वायुसेना के पास एक और ऑप्शन ये रहेगा कि इंडियन नेवी जिस 26 टन कैटेगरी के टेडी फाइटर जेट को बना रही है तो उसके एक 25 टन के ओरका वेरिएंट को तैयार किया जाए, जो कि सच में यहाँ पर राफेल से कहीं ज़्यादा कैपेबल होगा और इससे भारतीय वायुसेना की जो आवश्यकता है कि हमें एक 4.5 प्लस जनरेशन का मीडियम वेट कैटेगरी में ट्विन इंजन से लेस एक फाइटर जेट चाहिए, तो उस आवश्यकता को भी यहाँ पर पूरा किया जा सकता होगा। और रही बात यहाँ पर टाइमलाइन की, तो जो पहला टेडी बी एफ है तो वो 2032 से अपनी जो सर्विस है उसे ज्वाइन कर सकता है। साथ में अगर आप MMRCa deal को भी देखते हैं तो इसके तहत मिलने वाला जो पहला एयरक्राफ्ट है वो 2028 तक ही पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि इससे पहले जो असेंबली लाइन है उसे भारत में शिफ्ट किया जाएगा, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर को तैयार किया जाएगा। साथ में प्रोडक्शन के बाद में जो पहला एयरक्राफ्ट है तो उसे दो से लेकर के तीन साल का जो समय है वो यहाँ पर लग सकता है। अगर यहाँ पर चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा फास्ट ट्रैक मोड में किया जाता है तो हो सकता है कि जो डिलीवरी है वो यहाँ पर पहले से शुरू हो जाए। तो दोस्तों इस पूरे इवेंट के ऊपर आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो।